चे पैरों के साथ पैदा हुआ एक कुट्टे को चमतकार कह जा रहा है क्योंकि वो नकेवल जीवित है बलकि सभी बाधाओं से जूज रहा है और संपन भी है संयुक्ति राजी अमेरिका की ओकला हुमा में नेल पश्यो चिकित सास पताल द्वारा उसकी कहानी फेस्बुक पर शेर की गई है वो इस थान जहां वो पैदा हुआ था पोश्ट में बताया गया कि स्पीकर नाम के कुट्टे का बच्चा अपनी शर्तों के साथ किसी भी अन् के ना इन से अधिक समय तक जीवित रहा सेंटर ने लिखा आप देख सकते हैं कि वो थोड़ा अलग दिखती है छे पैर उसे एक प्रकार का जनमजाद संज्यूग्म विकार है जिसे मोनोसेफालस डिपाइगस और मोनोसेफालस रचिपागस डिब्रेचियस टेट्रापस कह जाता है जिसका अर्थ है कि उसे एक सिर और छाती की गुहा है दो स्रोणी है दो नीचले मुत्रपत है दो प्रजनन प्रणाली और दो पूँच और छे पैर है सकारत्मक रूप से उसके अंग काफी सही आकार में दिख रहे हैं वो पेशाब और आघात कर रही है और बहुत मजबूट है वो अच्छी तरह से सरवाइब भी कर रही है और अब तक उच्छी तरूप से बढ़ भी रही है उसके सभी पैर एक सामाने पिल्ले की तरह उतेजना के लिए चलते हैं और प्रितिकिरिया भी करते हैं उन्होंने ये भी पताया कि उम्र बढ़ने के साथ उसे शारेरिक चिकटसा और गितिशीलता सहाय तक या आवश्यक तक हो सकती है अस्पताल में कैप्शन में आगे कहा कि वे उसके स्थिती पर शोध करते रहेंगे उसके जाच के दोरान उसके विकास के निग्रादी करेंगे और इसकी पर को दर्द से मुक्त और बाकी जीवन के अराम दाइक बनाए रखने में मादद करेंगे वो अभी घर पर ठीक से है आपने देखा ये विडियो आप हमें बताईए कि आपको इसके बारे में आपकी अचानक से दिल में क्या वो वाक्य जगा जो आप इस कुत्ते के लिए कहना चाहेंगे हमें जरूर कॉमेंट करके बताएं वे और रपॉर्ट खबरे अभी ताग।